हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको 365 Days, ये 2020 की इटेलियन पोलिश मूवी एक्स्प्लेन करने वाला हूँ इस मूवी में एक गैंग्स्टर एक लड़की को देखता है और उसके पैर में पढ़ जाता है जब वो उसे मिल जाती है तो 365 Days के लिए उसे किड्नैप कर लेता है ये मूवी somewhat romantic, dramatic मूवी है 365 Days इसी नाम के novel पर ये best है अगर आपको इस मूवी का link चाहिए तो Instagram पर आकर आप directly ले सकते है तो बिना किसी देए के चली शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें एक beach house दिखाया जाता है यहाँ पर हम देख सकते हैं इस दो गैंग के बीच में मिटिंग चल रही है इस मूवी का हमारा जो main character है इसका नाम है Masimo यहाँ इस मिटिंग में Masimo के फादर दो लोगों से बात कर रहे है इन दो गैंग्स्टर ने बहुत सारी लड़कियों को kidnap कर लिया है पर उन्हें country से बाहर ले जाने में इन्हें बड़ी सी problem है यह problem solve करने के लिए Masimo के फादर के पास वो आय हुए है Masimo के फादर एक बड़े माफिया गैंग के बॉस है तो यह सब वो कर सकते हैं पर उन्हें यह सही नहीं लगता यह उन्हें मना कर देते हैं क्योंकि इनकी rules के वो खिलाफ है जब मिटिंग चल रही है तब Masimo बीच पर Laura को देखता है Laura यह हमारी main character है Masimo उसे देख कर बहुत ही attracted होता है Masimo के फादर उसके पास आते और कहते हैं कि दोनों बहुत ही घटिया लोग थे पर फिर भी हमें इनके साथ business करना ही पड़ेगा आगे चल कर हमारी काम में यह आ सकते हैं Laura को देखते हुए Masimo को उसके फादर notice करते हैं Masimo के फादर कहते हैं कि वो beautiful है पर फिर भी तुम्हें ज़रा careful रहना पड़ेगा खुबसूरती तुम्हें बरबात करका छोड़ सकती है फादर Masimo को ज़रा serious होने के लिए कहते हैं सब business फादर को ही समालना पड़ता है और Masimo ज़ादा उसमें interest ने लेता आगे चल कर Masimo को ही सब कुछ रन करना पड़ेगा इसलिए उसे कहते हैं कि आप ज़रा तुम serious हो जाओ यह दोनों बात ही कर रहे हैं तभी Masimo के फादर को गोली लग जाती है यह गोली किसने चलाई थी यहां में पता नहीं चलता पर इसमें Masimo भी injured हो जाता है फादर की यही date होती है पर Masimo बच जाता है इसके बाद थोड़े दिन गुजर चुक है Masimo पूरी तरह से record हो चुका है उसके उसके accountant से meeting चल रही है यह हम देख सकते हैं उसके accountant उसे कहते हैं कि आपके फादर की मर जाने के बाद उनकी सिर्फ 30% revenue आपको मिलेगी Masimo कहता है कि मैंने तुम्हें सब कुछ पैसे दे दिये थे उससे क्या करना था यह तुम्हारी responsibility थी मुझे इमत बताओ कि मुझे सिर्फ 30% ही मिलने वाले है Masimo पर कोई भी agree नहीं करता तो सब की file Masimo के पास है इन files में कई लोग के affairs भी होते है Masimo फिर कहता है कि तुम्हारी भी बड़ी company है अगर मैं सब out publicly कर दूँगा तो सब share तुम्हारे भी डूप जाएंगे और बचे-खोचे पैसों में से तुम्हारी company में buy कर लूँगा और तुम्हें fire करूँगा सब डर जाते है Masimo कहता है कि जो भी सब ऐसे है वो सब मुझे मिल जाने चाहिए और उस पर वो 10% interest भी लेने वाला है इस scene से Masimo किस तरह का strong character है यह हमें पता चलता है इसके parallel scene में Laura एक marketing meeting में है Laura की company में एक बड़ा सा loss हुआ है उसका core कर उसे कहता है कि यह तुमारी वज़े से हुआ है Laura easily victim हो जाए इस तरह का character नहीं है वो भी यहाँ fight करती है जो fact जिस तरह से थे वो उससी तरह से कहती है उसका job जाने वाला था पर उसे उस save कर लेती है इसके बाद हम देखते है कि Laura आपने घर आती है उसका एक boyfriend है आज हो उसके साथ intimate होना चाती है पर उसका boyfriend कहता है कि कल हमारी fright है तुम ज़रा आज आराम कर लो इनकी relationship कही दिनों से सही नहीं चल रही इस वज़े से एक trip लेना चाते है Laura फिर रात में अपने आप कोई प्लीज कर लेती है नेकसिन में हम देखते है कि Laura और उसका boyfriend holiday के लिए आ चुके है Laura का boyfriend उसे डिनर के ले कर जाता है यहां Laura के friends भी है उसके लिए एक बड़ा सा toast करता है यह सब बात ही कर रहे है तब हम देखते है कि उनके लिए champagne की bottle आती है इन्होंने यह order नहीं की पर किसी ने उन्हें गिफ्ट की है Laura थोड़ी दर में वास्रूम जाती है यहां वो मसीमो से टकराती है इससे हम बोल सकते है मसीमो ने ही वो bottle उसे भीजी थी नेकसिन में हम देखते है कि नेकसुबा Laura अपनी friend Olga के साथ hangout करती है Laura का boyfriend उसे बाहर लेकर जाने वाला था पर वो अकिला ही चला गया उसकी friend उसे कहती है क्यों ऐसे कैसे कर सकता है Laura कहती है कि उसके life में कुछ priorities है पर उस priorities की list में कभी भी में first number पर नहीं आती Laura का boyfriend उसके पास आता है Laura उसे confront करती है वो कहता है कि तुम्हारी heart condition है सिवाजे से ज़्यादा तुम activity नहीं कर सकती है Laura को सचमूच एक heart condition है Laura कहती है हर बार तुम हर conversation को सिर्व मेरे heart condition पर ही नहीं blame कर सकती है उस पर गुसा होकर वहाँ सिवाच चली जाती है रात में वो अकेली shopping कर रही थी तब ही कुछ लोगों ने उसे किर्णा अप कर लिया डारेक्ली next रात ही उटती है वो समझ नहीं पाती कि वो कहा है आसपास देखती है सब घर ढुणती है जब वो living room में आती है तब उसका बड़ा सा portrait वहाँ लगाय हुआ है यहाँ पर मसीमो उसके पास आ जाता है लौरा डर जाती है तुम हो कौन यहाँ मझे क्यों रख रहे हो मसीमो कहता है कि मैं तुम्हें सब कुछ बताता हो पर एक चीज तुम ध्यान रखना कभी भी मैं जूट नहीं बोलता अब मसीमो एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करता है मसीमो कहता है कुछ मन पहले मैं तुम्हें बीच पर देखा था तुम्हें देखते ही मुझे प्यार हो गया था उसके बाद मुझे कोली लग गए और मैं होस्पिडल में था मैं तुम्हें ढूणना चाता था पर तुम्हें बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं था उस इंसिडेंट को 2-3 साल गुजर चुके है इतने सालों तक तुम्हें यही में ढूण रहा था मसीमो अपनी बिजनेस के लिए खुमता रहता है तो इसलिए लॉरा को उसने देख लिया था और उसने उसे किर्णाप कर लिया लॉरा कहती है कि मैं कोई चीज नहीं हो ऐसे तुम मुझे पा नहीं सकते है मसीमो कहता है कि हाँ मुझे पता है इसलिए मैं तुम्हें एक साल देना चाहता हूँ एक साल में तुम अगर मेरे पैर में नहीं पड़ी तुम्हें तुम्हें जाने दूँगा लॉरा कहती है मेरा बॉयफरेंड ने मेरी लाइफ है ऐसे कैसे मैं छोड़ सकती हूँ लॉरा के बॉयफरेंड का चक्कर चल रहा था उसकी सब फोटो मसीमो लॉरा को दिखाता है उसका हार्ड ब्रेक हो जाता है पर फिर भी وہ एक करने के लिए राजी नहीं है वो रेजिस्ट करती है और मसीमो की गंद अपने हाथ में ले लेती है मसीमो उसे कंट्रोल कर लेता है मसीमो कहता है हमेचा मुझे जो भी चीज चाहिए थी वो मैंने पा ली है मुझे कभी भी गुस्सा मत दिलाना वरना बहुत बुरा होगा यह लौरा से बात कर रहा था तभी मसीमो के आदमी वहा आ जाते है एक इशू है जो उन्हें सौट आट करना है मसीमो फिर अपने बेस्वेंट में आयो हूँ में दिखता है मुवी के फास में हमने कुछ लोग देखे थे जो लेड़कियों की ट्रैफिकिंग करना चाहते थे मसीमो के फादर ने उन्हें मना किया था पर फिर भी ये कर रहे थे जिसने किया था उस आदमी को यहाँ पकड कर रखा है मसीमो कहते है मेरी बिजनेस से तुम कुछ चुरा लेते तो भी शायद मैं तुम्हें माफ कर देता पर तुमने जो किया है बहुत गलत किया है लौरा इस जगह से भागनी की कोशिश करती है वो बाहर आती है तभी मसीमो इस आदमी को मार रहा होता है यह मर्डर देखकर उसे चक कर आ जाती है नेक सुबा जब लौरा उठती है तब उसके पास मसीमो बेटा हुआ है उसे यह जो तुमने देखा तुमें नहीं देखना चाहिए था मैं तुमें अशूर करता हूँ जिसको भी मैंने मारा है वो यह डिजर्व करता था लौरा जल्दी से इस सिचुएशन से नहीं निकल पाएगी यह उसने एक्सेव्ट कर लिया है वो मसीमो को कहती है कि मुझे मेरा लैपटॉप और मोबाइल चाहिए मसीमो कहता है कि मुझे अच्छा आइड़ा नहीं लगता जब सही टाइम आएगा तो सब कुछ तुमें मिल जाएगा मसीमो कहता है तुमारा सब सामन में यहां लाच चुका हूँ मेरा आदमी डॉमनी को हमेशा तुमारे साथ रहेगा जो भी चीज़े तुमें चाहिए होगी वो सब लाग कर देगा लॉरा जब लंज के लिए आती है तब उसके लिए बहुत सारी चीज़े बनवाई हुई है थोड़ी दर मैं मसीमो उसके पास आता है और कहता है कि आज मुझे ज़रा काम है तो तुम मेरे साथ चलोगी लॉरा कहती है तुमारे साथ में कही भी नहीं आने वाली मसीमो बोलता है कि मैंने पूछा नहीं था एक ओर्टर था और उसे जबर्दस्ती लेकर जाता है मसीमो का काम हो जाने के बाद लॉरा उसे बहुत सारी शॉपिंग करवाती है शॉपिंग करते वाग एक शॉप से वो भागती है और पुलिस के पास आती है जब मसीमो वहाँ पहुचता है तो पुलिस भी उसे इग्नोर कर देते है मसीमो उसे कहता है कि तुम्हारी मर्जी के खिलाफ मैं तुम्हें टज भी नहीं करूँगा अगले नेक साल तक तुम्हें मेरे साथ ही रहना है तो जल से जल तुम इस सिचुएशन को एक्सेप्ट कर लो यह मेरे लिए और तुम्हारे लिए भी इजी होगा तुम्हें जो लगता है कि मैं एक मॉंस्टर हो इस तरह से मैं नहीं हो लॉरा फिर कहती है कि मुझे जल से जल मेरा लैपटॉप और मोबाइल चाहिए उसे एक डीश पसन है तो बनवाने के लिए कहती है लॉरा अब थोड़ा सा कमफरेबल होकर रात में डिनर के लिए आती है वो मसिमो से पूछती है कि अगर मैं एक साल तक यही रहने वाली हो तो तुम करते क्या हो तुम कौन हो यह तो मुझे पता होना चाहिए मसिमो कहता है कि जितना तुमें कम पता हो यही सही होगा पर फिर भी उससे कहता है कि मेरे बहुत सारे रेस्टोरेंट्स अलग-अलग बिजनेसे से तुम मुझे as a businessman कही भी introduce करा सकती हो बसीमो फिर लॉरा के पास आता है कहता है कि जंडल बनने में मुझे तुम सरा help करना लॉरा रात में अपने bedroom में आती है इसलिए उसका boyfriend उसे नहीं डून रहा था लॉरा सबको inform करती है कि एक नई country में उसे job मिल चुका है और सबको वो जल्दी से जल मिलने के लिए आएगी लॉरा जब सोती है तो मसीमो उसके पास आकर सो जाता है सुबा होने बाद लॉरा है नोटीस करती है अब मसीमो की चिड़ाने के लिए उसके सामने ही नहाती है मसीमो ने उसे कहा है कि जब तक वो उसे allowed नहीं करेगे तब तक वो उसे touch नहीं करेगा तो उसे पुरी तरह से वो चिड़ाने वाली है मसीमो चिड़ कर उसे कहता है कि हमेशा मुझे जो चीश है ये थी मुझे मिल चुकी है तुम मुझे ज़ादा चीड़ा हो मत वरना तुम्हारा हाल बहुत भुरा होगा आज मसीमो ज़रा बाहर जाने वाला है तो लौरा कभी अपनी फ्लाइट में लेकर जाता है लौरा रजिस्ट कर रहे थी तो उसे उसने पूरी तरह से बान दिया है यहाँ इस फ्लाइट में उसे री जाने की कोशिश करता है तो फेर से हो सकता है जब तक तुम मुझे हा नहीं करोगी तब तक मैं तुम्हें टच नहीं करने वाला मसिमो को इंबेरस करना यही लौरा का मीशन बन चुका है मसिमो जब अपने प्रदर से बात कर रहा होता है तब लौरा वहाती है बहुत ही अनपरोप्रेट तरीके से आईस्क्रीम खाती है सब लोगों के सामने फॉंटन में जाकर नहाती है मसिमो बहुत चेट जाता है रात में एक रूम में वो उसे लेकर जाता है यहाँ पर बेट से जबरदस्ती उसे बान देता है लौरा को कहता है कि तुम्हें पता होना चाहिए कि क्या तुम मिस्स कर रही हो एक लड़की को वो अंदर बुलाता है उसके साथ इंटिमेट हो जाता है यही उसकी लौरा को जेलस फिल कराने की एक कोशिश है थोड़ी देर में अब इने कलब में जाना है लौरा फिर से मसिमो का इंबरस करने के लिए एक छोटी सी ड्रेस पहनती है मसिमो यह देखकर फिर से चेटता है जब वो कलब में जाते है तो मसिमो के सामने एक दूसरे आदमी के साथ वो फिलर्ट करती है थोड़ी देर में यह आदमी उसके साथ जबरदस्ती करने लग जाता है मसिमो गुस्सा आता है इस आदमी को बहुत मारता है उसके हाथ पर एक गोली भी चला देता है मसीमो के फादर का एक friend है जो इनके लिए काम करता है उसके फादर figure ही वो है मसीमो को कहते है कि जिस आदमी को तुमने मारा हो हमारे rival gang का एक member है तुमने जो किया है इसी वज़े से अब war start हो चुकी है Laura ये सब सुन रही थी उसे लगा कि मसीमो ने उस आदमी को मार डाला मसीमो उसे समझाता है पर कहता है कि ये सब तुम्हारी कलती है इन दोनों में फाइट हो जाती है Laura गुसे में इस याड से जम मार देती है मसीमो उसे बचा लेता है Laura को जब भौश आता है बहुत सारे दिन वो यही यार्ट पर बिताते हैं एक दिन मसीमो लॉरो को कहता है कि हमें पार्टी में जाना है या एक गाला पार्टी है इसका मतलब है सब लोग मास को एगरा पहन कर डांस करने वाले हैं लॉरो को मेकवर देने के लिए स्पेशल आदमी बुलाए जाते हैं लॉरो बहुत खुश होती है रात में ये तोनों गाला में आते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल डांस करते हैं इन दोनों के पास एक लड़की आती है ये मसीमो की एक्स गर्ट्रेंड है ये मसीमो से कहती है कि लास में तुमने उसे पाही लिया है ये लॉरा को मार डालेगी ये क्या कर वहाँ से चली जाती है लॉरा पुशती है कि ये कौन थी मसीमो कहता है कि वो मेरी एक्स गर्ट्रेंड थी लॉरा पुशती है कि तुमने ब्रेक अप कब किया मसिमो कहता है कि जिस दिन मैंने तुम्हें देखा उसी दिन मैंने ब्रेक अप कर लिया मसिमो ने 2-3 साल तर लॉरा की फोटो अपने बेडरूम में रखी थी सबको लगता था कि लॉरा कभी भी उसे नहीं मिलेगी इसी वज़े से उसकी गर्फरेंड को भी लॉरा के बारे में पता था लॉरा अंगर्फरेंडबल महसूस करती है और दोनों घर आ जाते है एक दुसरे के साथ इंटिमेट होते है मसिमो लॉरा से कहता है कि बहुत दीन हो चुके है तुमने फ्रेंड्स अपनी फैमिली से नहीं मिले तो उसके लिए वो तिकेट वेगरा बुक कर कर देता है वहाँ से जाते जाते उसे I love you कहता है लॉरा अब अपनी कंट्रे में आ चुकी है अपनी फ्रेंड ओलगा से मिलने के लिए जाती है वोलगा से सब कुछ वो जूट कहती है उसे अच्छी जॉब मिल चुकी है और अच्छा बॉइफ्रेंड भी है यह सब उससे कहती है सब चीजे शुगर कोट करकर उसे बताती है पर उसकी फ्रेंड भी स्मार्ट है वोलगा कहती है कि ये सब बादे तुम्हारे पास ही रखो सचूंच में क्या हुआ ये तुम मुझे बताओ इसके नेक्सिन में लॉरा हमें डारेक्ली रोती हुए दिखती है वो अपनी फ्रेंड को सब कुछ सच सच बता देती है उसकी फ्रेंड को भी उसके लिए बहुत बुरा लगता है लॉरा को चेर अप करने के लिए वोलका उसे बाहर लेकर जाती है ये मसाज करवाते है, न्यू हेर कट करते है ये दिन बहुत अच्छा सा उबिता थे रात में जब ये पार्टी करने के लिए कलब में आते हैं, तब लॉरा का एक्स बॉयफ्रेन भी वहा है, लॉरा को समझाने की कोशिश करता है, वो कहता है कि तुमसे बहुत प्यार करता हो, वो कहता है तुमने जो सब फोटो देखी वो सब गलत है, मैं नशे में था, इसी वहाँ से चला जाता है इसके बाद ये दोनों फिर से इंटिमेट हो जाते है लॉरा आप मसीमो से कहती है कि आप मुझे एक सान नहीं चाहिए वो भी उससे पैयर करती है सुबह होती है तो लॉरा नोटीस करती है कि उसके फिंगर में अल्रेडी रिंग है वो पहले सप्राइस होती है पर मसीमो उसे शादी करने के लिए उससे पूछता है लॉरा भी उसे हा कहते है लॉरा की एक फ्रेंड की शादी है वहाँ पर वो मसीमो की लेकर आती है लॉरा के मदर और फादर यहां प्रेजेंट है लॉरा एक्चुल में पोलिश है और मसीमो इटैलियन लॉरा के मदर फादर को मसीमो की लेंगवेज नहीं पता और मसीमो को उनकी लॉरा मसीमो को अपने मदर फादर से इंट्रोडूस करवाती है फादर पुछते है कि यह करता क्या है मसीमो कहता है कि मैं गैंक्स्टर हूँ पर लॉरा के मदर फादर को यह समझ बनी आता लॉरा अब सबसे मिल चुकी है तो फिर से वो इटेली आ चाते हैं इन दोनोंने डिसाइड किया है कि इनकी शादी इसी कंट्री में होगी लॉरा नहीं चाती कि किसी को भी पता चले कि मसीमो एक्चुल में करता क्या है इसी वज़े से अपनी वीडिंग पर वो किसी को भी नहीं बुलाने वाली सिर्फ उसके फ्रेंड को बता है तो उसे इन्वाइट वो करने वाली है यह सब वो मसीमो को कहती है और मसीमो भी इसके लिए एगरी करता है जब मसीमो और लॉरा बात कर रहे थे तब मसीमो का एडवाइजर भी वहा है लॉरा कहती है कि मुझे लगता है कि तुम मुझे पसन नहीं करते ये अडवाइजर कहता है कि हाँ हम इटाइलियन से मसुम की शादी तुम से हो ये कोई भी नहीं चाहता ये कुछ परसनल नहीं है पर इससे हमारे बिजनेस पर कुछ फरक पड़ सकता है नेकसे में हम देखते हैं कि लॉरा की फ्रेंड ओलगा यहाँ आ चुकी है लॉरा अपनी फ्रेंड से कहती है कि वो प्रेगनन्ट है उसकी फ्रेंड उससे बहुत इचिट जाती है उससे कहती है कि तुम्हें लाइफ के साथ कर क्या रही हो तुम्हें रियलाइज नहीं हो रहा पर तुम्हें एक गोल्डन केज में हो तुम्हें अब यह सब सही लग सकता है पर आगे चल कर फ्यूचर में तुम्हें बहुत प्रॉल्म आ सकते है लॉरा इन सब चीजों के बारे में नहीं सोचना चाते उसकी फ्रेंड भी उसे समझ लीती है वो मजाग में कहती है कि at least तुम्हारे बच्चे तो खुबसरत आएंगे वो स्मार्ट नहीं होंगे पर खुबसरत होंगे यह दोनों इस पर बहुत हस्ती है लॉरा और ओल्गा फिर वेडिंग शौपिंग करते हैं शौपिंग करते हैं बहुत मजी करते हैं नेक सिन में हम देखते हैं मसीमो के एडवाइजर को कॉल आता है वो बहुत ही टेंशन में है वो जल्दी भाग कर मसीमो के पास जाता है लॉरा की जान को खत्रा है यह उसे कहता है लॉरा और ओल्गा दोनों गाड़ी में थी लॉरा ओल्गा से कह रही थी कि वो प्रेगनेंट है यह वो मसिमो को कहने वाली है इन दोनों की गाड़ी हमें टनल में जाती हुई दिखती है मसिमो को अभी अभी पता चला है कि लौरा डेंजर में है उसे वो कॉल करने के कोशिश करता है पूर कॉल लग नहीं पाता वो ही नीचे गिर कर वो रोने लग जाता है लौरा टनल में गई थी पर टनल के बाहर हम पुलीस की गाड़ी देखते हैं यानि कि लौरा को कुछ हो चुका है यहीं मूवी एंड कर देते हैं एक्च्वल में एक बुक सीरीज है जिसमें तीन बुक्स है नेक्स्ट पार्ट की शुटिंग स्टार्ट हो गई थी पर कोविड-19 की वज़े से और वो जरा रुख चुकी है लौरा को वैसे कुछ भी हुआ नहीं है वो इस बुक्स की पूरी स्टोरी में है मूवी का जब नेक्स पार्ट आएगा तो मैं उसे एक्स्प्लेन करूँगा पर अगर आपको पूरी तीनों बुक्स की स्टोरी एक समरी चाहिए तो आप कमेंट में लिख सकते हो मैं एक शॉर्ट वीडियो उस पर बना कर डाल सकता हूँ आज का वीडियो हम यही कदम करते हैं अगर आपको वीडियो अचला लगा तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर जीजे और बेल नोटिविशन आइकोन दबाने भी मत भूलिए फिर से मिलेंगे और एक निमोगे साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये